All right guys, welcome back to my YouTube channel Friends, हम लोग सीख रहे थे हैं पर smart contact manager Spring boot में हम लोग बना रहे थे project Smart contact manager हमारे project का नाम था काफी modules मैंने आपको सिखा दिया था पिछले video में हम लोग ने सीखा था कैसे हम लोग password को change करेंगे backend में तो main उसमें जो मुद्दा था हो था कि कैसे हम लोग old password को accept करेंगे और old password को जब accept करेंगे तो कैसे उसको database में password उसको match करेंगे and then जब match हो जाएगा तब हम लोग उसको कैसे अपना database में password रखा है उसको update कैसे करेंगे तो यह मुद्दा मैंने solve कर दिया था और अभी तक वीडियो नहीं देखी तो आप जरूर इस वीडियो को जरूर देखिएगा और मैं यहां पर springboard जो मेरी series follow करोगे तो यहां पर practical series है मतलब सारे वीडियो जो है वो आपको practical में मिलेंगे that means project के साथ मिलेंगे ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ concept सिखा दिया बस भाया खतम हो गया ठीक है इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कैसे आप forgot password का model को create करोगे तो यह जो वीडियो है वो वीवर्स के request पर एवन वीवर्स तो रही बहुत सारी project नहीं बनाये हैं तो आप खुद से कोसिस करें project बनाने की series को follow करें क्योंकि अगर आप यह series follow कर रहोगे तो project बनाना सीख जाओगे आप चलते हैं forgot password का यहाँ पर module को हो अपने end से दना कर नहीं होगा तो आप फिर से मुझे comment section में बताईएगा कि मैं practical video का बना दूँ बट आप जिसने भी मेरी इतनी सारी videos follow कर लिए होगी 78 spring boot में वो खुद से क्या कर लेगा create कर लेगा और जो चीज में बताने जा रहा हूँ email send कैसे करेंगे OTP कैसे send करेंगे वो अलड़ी मैंने अपने channel पर डाल रखा है आपको क्या करना है बस sync करना है email service को उठाके email OTP भिजवा देना है और message जो मैंने send करना सिखा था या तो आप उस पर message पर OTP send करवा दिए and then उसको practically convert करना है that means concept तो मैं पहले सिखा चुका हूँ उसी को हम लोग यहाँ पर आपको मैं बताऊंगा कैसे implement करो तो आप खुद से implement करेंगा तभी आप अच्छे सीखोगे उसके बाद अगर नहीं भी आएगा तो मैं वीडियो बना दूंगा मुझे कोई issue नहीं ठीक है बट काफी लोग मुझसे request भेज रहते कि sir forgot password वाला कर द अप्लिकेशन वह बैसी बात है सर्वर क्लाइंट का आर्किटेक्चर फारो करता है तो बैसके लिए जो क्लाइंट पर चलता है मैं में ब्राउजर पर जावस्क्रिप्ट चल रहे होगी फ्रेंट पे HTML CSS जावस्क्रिट एंड बैक एंड में में हमारा स्प्रिंग बूर्ट जिया चल रहा होगा फर्फिक्ट है तो सपोस हमारे पास यह दो पार्ट है इस तरफ उला जो पार्ट है वो हमारा है क्लाइंट सो यहां पर दिस इस आवर क्लाइंट तो मैं आप लिए नहीं आदि एक बटन दिखानी और लोग दिखा देते हैं फौर पास्वड घब बट इस पर click करेगा, तब आपको क्या करना है, आप खुद सुचो, आपको server पर, server पे already, URL बना के रखना, रखना होगा, जो इस click को handle करे, तो basically, suppose आपने हाप फ्लैस, forgot password बना के रखा है, तो slash forgot पे आप simply उसको भेज दीजेगा, अब server पे, इस पर आप जरूर हैंडिल करेगा, जब forgot password एंटर करो, तो server क्या करेगा, यह response में यहाँ से वापस बेज़ेगा, एक page, आप page में basically आप email address ले रहे होगे, या username या email address ले सकते हो, क्योंकि अगर आप username भी ले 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 तो, तो आपके पास username के corresponding email address मिल जाएगी database से, तो for the simplicity, हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे पेज, एक form है, जो return हुआ है, जिसमें आपने simply एक उस बंदे का email ले लिया है, ठीक है, correct email, जिस पे हमें, मतलब काम करना है, जो valid बंदे की email है, और simply यहाँ पे एक button है, send otp, ठीक है, क्या है button, send otp, perfect है, जब बंदा अपनी email को यहाँ पे डाल देगा, that means उसने अपनी email को डाल दिया, and send otp पे click किया, तब आपको जो server request जाएगी, वो with email जाएगी, और email यहाँ पे आपको कुछ काम करना है, सबसे पहले आपको एक random otp generate करना है, random otp, ठीक है, तो आप 4 digit का, 3 digit का, या 5 digit का random otp generate कर लिया, then आपको क्या करना है, दूसरा step क्या करना है, email sender की help से, जो मैंने आपको सिखाया है, कैसे हम लोग एक service बनाएंगे, email को send कर निकले, तो वही service, वही method आपको यहाँ लिखना है, आपको इस x को क्या कर देना है, उस x मनदब क्या था, otp था, तो इस otp को हम लोग क्य error based दीगे, and तीसरा step, आपको क्या करना है, यहाँ पे, आपको इस x को save करना है, अपने database में, database, अब सब लोग कहेंगे, sir, database के लिए table मनानी पड़ेगे, तो yes, विसी बात कोई भी चीज़ अगर आपको save करने है, तो table मनानी की जरूरत है, को issue ने, ठीक है, या आप यहाँ बहुत सारे तरीके है, अगर आपको temporary store करना है, तो आप क्या कर सकतो, इस OTP को X को, X is OTP of 4 digits, 5 digits, it depends upon your implementation, तो आप क्या कर सकतो, इसको session में store कर सकते हो, आप session में key value pair में store कर दो, जब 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 पड़े तो निकाल लो, but session for specific interval of time यह valid रहेगा, तो वो आप देखो कि आपको कहा store करना है, basically मेरा कहना का मतलब है, इसको store कर रखो, क्योंकि जब बंदा OTP डालेगा, तब आपको verify करना होगा, सबसे बड़ी है database में डाल दो, उससे बड़ा कुछ नहीं है, अधर और और भी तरीके है, data को save करने के लिए, then जब OTP send हो जाएगा, और यह तीनों काम हो जाए है, अब हम लोग क्या करेंगे, simply response में भेज देंगे, क्या भी या, response में इसे बोल देंगे कि भाईया, OTP successfully send, यहाँ पर हम लिख देंगे, OTP send success, मतलब बंदे को दिखेगा, OTP send हो जाएगा, अब यहाँ पर हम एक box बनाएंगे, OTP को लेने के लिए, तो हम यहाँ पर लिख चेक करें, email ID को, चेक करें, और जो OTP हमारे server ने भेजा है, यहाँ से, ठीक है, यहाँ से, OTP, वो यहाँ से उठाके, इस box में डाले, जब इस box में डालेगा, and then यह submit करेगा, OK पर क्लिक करेगा, देन हम लोग क्या करेंगे, जो receive हुई इस form से, यहाँ में form OTP लिख दे रहा तो जो हमने save की थी database में, and जो user ने डाली है, अगर यह दोनों बराबर है, तो हम यहाँ से change password का, क्या कर देंगे, change password का एक form भेज देंगे, जिसमें आपको simply new password डालना होगा, new password, जिसमें आपको simply new password, क्योंकि बंदा valid है भाई, मत्तब हमारी OTP, और जो user ने OTP डाली है, email ID स निकाल के, वो match कर गई, और अगर match कर गई, तो हम new password का एक form base देंगे, और यहाँ पर option देंगे, change password, change करेगा, simple हम लोग database में, इस नयवाल password को रख देंगे, कोई verification नहीं, क्योंकि अलड़ी क्या हो चुका है, आपका verify कर चुके, भाई, OTP send कर दिया, उसने OTP डाल वे दी द या फिर नम लिखते है, OTP does not match, OTP does not match, तो यह depend करेगा, आपकी पूरी implementation क्या message देना है, कब देना है, यह process है, आपको कुछ request भीजनी पड़ेगी, सबसे पहले, आपको यहाँ पे जो पहली request आएगी, उसमें आपको email id वाला form response में send करना है, जिसमें email id रहेगी, ठीक है, उ उस email id पे हमें क्या करना है, दूसरे step में, दूसरे request में, OTP generate करना है, random OTP, अब libraries यूज कर सकते हैं, OTP generate करने के बहुत सारी libraries है, बहुत सारे random numbers है, आप खुद से भी उसको generate कर सकते हो, then हम उसको X को send कर देंगे email पे, वाल दो OTP को send कर देंगे, and then हम उसको save कर देंगे database में अब आप यहाँ पे OTP डाल दीजे, बंदा क्या करेगा, यह अपना email id चक करेगा, OTP डालेगा, and जब यह भीजेगा, तब हम लोग इसको एक form नया देंगे, new password का, and new password, यह ऐसे ही नहीं देंगे नया form, हम लोग से पहले चक करेंगे, क्या जो form में OTP मिला है इसको, जो form मे इसको OTP मिला है, यहाँ से, form में OTP मिला है, वो OTP अगर हमारे database वाले OTP से match कर रहा है, यह बहुत important condition है, अगर match कर रहा है, तब ही हम लोग क्या करेंगे, नया change password और form send करेंगे, जो password को change कर रहा हो, और change पे click करने पे हम लोग password को simply database में update कर देंगे, लेकिन अगर OTP नहीं match क करके message देंगे, that's it, तो यह तो simple OTP का approach था, one time password, that means OTP, इसका approach था, आप simply यही आप logic follow करके, जो आजका reset link होती है, उसको भी send कर सकते हो, simple logic वही है, आपने simply यहाँ पे email id लिया था, बंदे का email id लिया था, simply आपको यहाँ पे link generate कर रहा है, जो link में आपको information store कर देना है, तो आपकी link यहाँ पे generate होगे perfectly, अब उस link को simply आप भीज़ दीजे, उसके email id पे, OTP की जगह पे भीज़ दीजे, और साथ ही साथ में, आप बस OTP के सका भीज़ दीजे, बस link working हो, link में आप इतनी information store कर दिए, कि वो link उस user को verify करने के लिए, मतलब अच्छे से कर पाए, उस link के अंदर आप URL rewrite करें या कुछ भी करें, OTP आप उस URL में store कर दिए, वो depend करेगा, बट यहाँ पे इस बार आपकी verification, verification, link जाएगी, और वो उसी जब link करेगा, उसी link पे click करेगा, तो यह काम already हो जाएगा, कोई issue नहीं है, ठीक है, तो यह चाहिज़ आप इयाद रखेगा, same process ह कर देंगे, जहाँ OTP आप email present कर रहे थे, वही exact process follow करके, आप OTP आप अपने customer के, या client के, या जो भी user है, उसके phone send कर दिए, क्योंकि OTP चाहिए email से उठाय है, चाहिए phone से उठाय है, वो बात तो ही क्योंगी, जब OTP यहाँ पे डाल देगा, suppose यहाँ पे mobile phone था, और इसने mobile phone अगर आप कोई logic समझ में आया हो, तो आप इसको implement करने ही कोसिस करेंगा, यह simple theoretical, यह theoretical approach था, कैसे मैंने बता दिया, अब इसमें कुछ चीजें जरुद पढ़ेंगी, जैसे require response करना, तो मैंने आपको spring boot वाले में सिखाई दिया, तो आपको spring boot तो आपको सीखनी पढ़ेगी, तो अगर आपने भी playlist नहीं access किया, तो मैं link डाल दूँगा, जरूर उसको access करें, spring boot की, अब इसमें आपको जरुद पढ़ रही है, email, email को कैसे send करेंगे, send email की आपको जरुद पढ़ेगी, तो आप मेरा video देखिएगा, send mail का video मैंने बना के रखा है, और even मैंने angular से email को send करन तो उसका भी मैंने already video बना के रखा है, Java में भी और Python में भी बना के रखा है, तो आप message का भी यूज़ कर सकते हो, send, बस दिखकत यह message में, कि आपको किसी SMS gateway का use करना पड़ेगा, email में आप क्या कर सकते हो, simple Gmail यूज़ कर सकते हो, otherwise अगर आपके पास SMTP server है, तो आप उसको use क परके अपनी domain से क्या कर सकते हो, email को send कर सकते हो, I think इतनी सारी शिया है, आपके लिए enough है, और सारी वीडियो अब लेबल है, बस आपको क्या करना है, आपको सब वीडियो उठाके, project की वीडियो, spring boot वाली, जो वीडियो थी, वो सारी, and send email का video देख करके, send message का video देख करके, ये सारी वीडियो देख करके, आपको compile करके, इसी से compile करके, आपको compile मतलब इसी से idea लेकरके, आपको बस इसको project में implement करना है, hopefully सब लोग कर लेंगे, और सब लोग comment section बताएंगे कि कैसे किया जाता है, और अगर नहीं कर पाएंगे, तो मैं telegram पे एक poll डालूँगा, उस poll पे आप vote करीगा, मैं video लेकि आजाओंगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, next एक दो दिन में 4 दिन में, कुछ लोग नई series के लिए बोल रहे हैं, तो नई series स्टार्ट करेंगे, थोड़ा सा और वेट कर लो, स्टार्ट करेंगे, कुछ क्याम करने, इस video के लिए इतना रखते हैं, I think आप forward module, आप create कर लोगे, change password वाला module मैंने create कर लिया, तो ये इस project में मैंने काफी चीज़ सिखा दी, अगर आप spring boot start करो या beginner हो, तो आप इस वाले series को आप जरूर एक्सस करें, कौनसी वाली series को आप जरूर एक्सस करें, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, तो आ आप आप है, तो आपको आपको